नमस्कार किसान भाइयों, मैं Shubham कीट विज्ञान विशेषज्ञ आप सभी लोगों का अपने चैनल krishi gyan में स्वागत करता हूं। तो आज हम बात करने वाले हैं leaf miner के बारे में, क्योंकि leaf miner ऐसा इंसेक्ट है जो कि पत्तियों को पूरी तरह से बर्बाद कर देता है और पत्तियों को जब बर्बाद कर देता है तो पत्तियों पे जो होता है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं हो पाती, जिससे वो भोजन नहीं बनाते हैं। जैसा कि यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ आपको कि कैसे पत्तियों पे लाइनिंग हो जाती है। यहाँ तीन चित्र हैं आपके सामने, इसमें आप देखेंगे तो ऐसा पत्तियों पे लाइनिंग हो जाती है। अगर ऐसा हो जाए तो जान जाइए कि leaf miner का रोग लग गया है प्लांट में। अब हम सबसे पहले जान लेते हैं कि इसकी life cycle क्या है। तो इसकी life cycle जानने से पहले मैं बता दूं कि सबसे पहले एडल्ट होता है और एडल्ट क्या करता है, मैथुन करने के बाद अंडा देता है और अंडा देने के बाद अंडा हैच करता है, मतलब टूटता है तो लार्वा होता है और लार्वा ही इफेक्ट करता है और लार्वा के बाद प्यूपा में कन्वर्ट हो जाता है वो, और प्यूपा के बाद फिर से है, फिर से प्यूपा के बाद एडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है। तो चलिए किसान भाइयों, हम आपको वीडियो के माध्यम से पूरी तरह से समझाते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि leaf miner का जो इंसेक्ट है ये क्या कर रहा है, टिश्यूज़ में, पत्तियों के टिश्यूज़ में आ, पिन करके एग दे रहा है, मतलब कि अंडा दे रहा है अपने पोजिटर से। और जब ये अपने पोजिटर से अंडा देता है तो क्या करता है कि पोजिटर से अंडा देने के बाद उसके परत को एक लिक्विड, मुंह से लिक्विड निकलता है और उस लिक्विड से तोप देता है, जिसे कहते हैं। तोप देने देने की वजह से वो सोचता है कि आ, इंसान उसे नहीं देख पाएंगे, जैसे हम लोग नहीं देख पाएंगे और कोई भी खतरा नहीं महसूस होगी। अब क्या होता है कि एक में से जब ये हैच करता है, फूटता है और फूटने के बाद उसमें से लार्वा निकलते हैं, तो लार्वा बहुत ही खतरनाक काम करता है। ये क्या करते हैं कि पत्तियों के जो टिश्यूज़ होते हैं उसे धीरे धीरे खाते रहते हैं और यही टिश्यूज़ जब वो धीरे धीरे खाते रहते हैं तो ये लाइनिंग्स बना देते हैं पत्तियों में, क्योंकि जिस टिश्यू को खा लेते हैं वो टिश्यू सूख जाते हैं और जब वो टिश्यू सूख जाते हैं तो ऐसा लाइनिंग दिखने लगता है जैसा चित्र में आप देख पा रहे हैं। और जब ऐसा लाइनिंग दिखने लगता है तो हमारे जो प्लांट के पत्तियां हैं वो पूरी तरह से सूख जाती हैं और भोजन अपना वो बना नहीं पाती हैं। और जब ये टिश्यू खा लेती हैं, जब एकदम भर जाता है, मतलब उनकी life cycle ख़त्म होने वाली होती है, तो ये क्या करती हैं, उसमें से निकल के बाहर आती हैं और बाहर आने के बाद वो इस तरह से कन्वर्ट होने लगती हैं प्यूपा में, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं। और धीरे धीरे कुछ दिन बाद ये काली हो जाती हैं, जैसा कि इस चित्र में आप देख पा रहे हैं। काला होने के बाद ये कुछ समय और बीतने के बाद इसमें से वही एडल्ट जो मैंने पहले बताया था कि प्यूपा के बाद एडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है, वह एडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है। अब एडल्ट में कन्वर्ट होने के बाद ये क्या करता है कि फिर से मैथुन करता है और फिर से अंडा देना स्टार्ट कर देता है कर देता है। यही प्रोसेस चलता रहता है। तो चलिए किसान भाइयों, इसके control के बारे में बात कर लेते हैं। तो control में मैं बताऊंगा कि सबसे बेस्ट दवा है कि लैम्डा साइलोथ्रीन नामक दवा आती है, जो कि पाँच परसेंट ईसी में दवा आती है, आप उसे ले सकते हैं। दवा तो बहुत सारे हैं, हम आपको बता रहे हैं। डोज की बात करें तो टू एम एल पर लीटर पानी में मिलाकर आप इसे यूज कर सकते हैं।
आपको यूज मॉर्निंग और इवनिंग में करना है। वही प्राइस बात कर देते हैं तो सत्तर रुपये में सौ एम एल इसकी दवा आती है। आप इसे आसानी से मार्केट से ख़रीद सकते हैं। अब बात करते हैं किस प्रकार के कीट के लिए ये दवा है, तो बता दूं कुतरने वाले कीट के लिए, रस चूसने वाले थ्रिप्स के लिए, छेद करने वाले कीट के लिए और leaf miner के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव दवा है। तो आज किसान भाइयों हमने आपको बता दिए leaf miners के लिए control भी बता दिए, leaf miner कैसे वर्क करता है आपके प्लांट में, ये सभी चीज़ें बता दिए हैं। अब आपको कोई भी क्वेश्चन पूछना या और अधिक दवा चाहिए तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। और अगर चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको कृषि से संबंधित नॉलेज मिलते हैं, मतलब कि जानकारियाँ मिलती हैं। तो चलिए किसान भाइयों आज बस इतना ही, मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।